श्रोताओं, आज हम आज़ाद हैं, लेकिन इस आज़ादी को प्राप्त करने में देश के हज़ारों लाखों उन शहीद सपूतों का योगदान है जिन्होंने इसकी प्राप्ति के लिए न सिर्फ प्रयास किए बल्कि अपनी जान भी न्यौछावर कर दी। उनका एक ही उद्देश्य था कि देश आज़ाद हो, देश की वो अस्मिता हमको प्राप्त हो जिसको देश कहते हैं और जिसको राष्ट्र कहते हैं। कई तरह की विचारधाराएं इस बीच में थी, लेकिन जिस विचारधारा की आज हम बात करेंगे, क्रांतिकारी विचारधारा और उसके जननायक जिन्होंने इस बात को प्रतिपादित किया कि इस ढंग से भी हम अपनी बात रख सकते हैं। जी हाँ श्रोताओं, Chandra Shekhar Azad, आप सब इस नाम से परिचित हैं, इस शख्सियत के नाम से परिचित हैं। इसको एक व्यक्तित्व के तौर पर अगर हम देखने की कोशिश करें तो हजारों आयाम ऐसे हो सकते हैं जो Chandra Shekhar Azad के उस व्यक्तित्व में समाहित थे। लेकिन इतिहास को देखें तो बहुत कम ऐसी चीज़ें हैं जो उस आम आदमी तक पहुंची जो वास्तव में Chandra Shekhar Azad जीते थे। आज़ादी को लेकर के उनका जो एक विचार था, जो अगर हम परिभाषा की बात करें तो वो ये मानते थे कि आज़ादी का मतलब, देशभक्ति का मतलब कहीं पाना नहीं, खोना है। तो आज के संदर्भों में जब हम कर्तव्यों से अधिक अधिकारों की बात करते हैं, कर्तव्य कहीं भुला दिए गए हैं, तो ऐसे में उस विचार को फिर से रखना समाज के उन संदर्भों में जो आज प्रासंगिक है कि देशभक्ति की बात अगर चलती है तो उसकी एक ही परिभाषा हो सकती है, वो खोना है। चाहे अपने आप को खोना हो, चाहे अपने अस्तित्व को खोना हो, चाहे अपने उन संसाधनों को न्यौछावर करना हो जिससे हम देशभक्ति और राष्ट्र को सर्वोपरि रख सकते हैं। तो क्या थे Chandra Shekhar Azad, कैसे उन्होंने जीवन जिया और क्या थे उनके विचार, आज हम जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ हैं Dr. Suresh Chandra Sharma साहब, जो चिंतक हैं, विचारक हैं, इतिहास को देखते हैं, पढ़ते हैं। एंड डॉक्टर साहब, आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, नमस्कार।
नमस्कार।
Chandra Shekhar Azad की हम बात कर रहे हैं। ब्रज से, आज़ादी से, देश के इतिहास से बहुत सारे सरोकार उनके हैं। तो मैं चाहूँगा कि हमारे श्रोताओं को कुछ ऐसी बातें जो Chandra Shekhar Azad के व्यक्तित्व से रूबरू हैं, उनसे जुड़ी हुई हैं, वो थोड़ा सा बताने की कोशिश करें।
जी धन्यवाद। Chandra Shekhar Azad के विषय में अब तक जो कुछ पढ़ा लिखा गया है और जो कुछ सुना जाता रहा है, तो उस बारे में सबसे बड़ी बात यह है कि उनके उस विराट चेतना के दैवीय प्रभाव को नकारा गया है। जैसे महात्मा गांधी के बारे में है कि उनको एक साधारण मानव के तरीके से लोग पढ़ते और समझते रहे, लिया जाए महात्मा गांधी का जो गांधित्व है वो लोगों की समझ से बाहर होता गया।
जी। जी।
ऐसे Chandra Shekhar Azad का जो दिव्यत्व है, तामसी दिव्यत्व गुण, वो भी जो है समझ के बाहर होता गया, क्योंकि वो महाकाली का वरदान थे और महाकाली ने उनको एक निश्चित उद्देश्य के लिए, निश्चित समय के लिए इस भारत की आज़ादी के लिए प्रकट किया था।
हम्म, हम्म।
जैसा कि कहा भी जाता है, नीलकंठम रक्तबाहुम श्वेताहम चंद्रशेखरम।
हम्म।
तो चंद्रशेखर जो भगवान शिव का नाम है, जैसा उनका नाम था वैसा ही उनका गुण था और वो भगवान शिव के रूप में, कोई अंश रूप में वो अवतरित किए गए, इसलिए क्रांति का रास्ता नाम के साथ ही उनसे जुड़ गया।
जी।
तो सबसे पहले तो नाम उनका जो भगवान शिव से जुड़ा हुआ है और वैसा ही उनका कार्य जीवन भर रहा।
हम्म।
दूसरे एक बार अभी वो बात जब आगे आएगी तो एक सर्प ने उनका चरण स्पर्श किया था और चरण स्पर्श करके वो चला गया था।
हम्म।
दूसरा ये प्रमाण उनके शिवत्व की ओर, उनके शंकरत्व की ओर भी संकेत देता है।
हम्म।
तो तीसरा कि काम भावना से पूरा निर्लिप्त अछूत, जैसे काम वासना उनको छू भी नहीं गई थी, ऐसा अखंड ब्रह्मचर्य किसी महान नेता में, किसी क्रांतिकारी में बहुत कम देखा गया। ये भी महाकाली की कृपा से ही संभव हो सका और उन्होंने उसको जी करके दिखाया।
हम्म।
और उनके जितने भी कारनामे अब तक हुए, चाहे वो असेंबली में बम फेंकना का हो, चाहे योगेश चंद्र चटर्जी को छुड़ाने का हो जेल से, या सॉन्डर्स मर्डर हो, या बैंक की डकैतियाँ हो, कुछ भी, ये सब उनको दैवीय आदेश सुषुप्त की अवस्था में प्राप्त हुए थे। ये कोई बुद्धि का खेल नहीं था और हर एक्शन में वो कामयाब हुए सीमित संसाधनों के बावजूद।
हम्म हम्म हम्म।
ये सिर्फ महाकाली कृपा थी, इसलिए वो अपने चंद्रशेखर नाम को उन्होंने सत्य सिद्ध किया।
जैसा आपने जोड़ने की कोशिश की कि जो चंद्रशेखर हैं वो शिव से काफ़ी उनका जो व्यक्तित्व है वो शिव कल्याणक भी है। शिव का जो देवत्व है, शिव का जो मतलब है, एक कल्याणकारी भी है, जो स्वभत्व के साथ साथ जो जन सामान्य के कल्याण की सोचता है, सबके कल्याण की बात सोचता है, बल्कि वो सबके कल्याण को आगे रखकर ही शायद मैं समझता हूँ आज़ादी की प्राप्ति के प्रयास में लगे हुए हैं। क्या ये ठीक हो सकता है?
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सही है, क्योंकि सृष्टि के जो तीन रूप हैं, उद्भव, स्थिति और संहार, तो महाकाली ने उनको सृष्टि नियमन में संहारक की भूमिका के लिए जैसे शंकर को जन्म दिया था, वैसे ही भारत माता ने दमन के नियमन के लिए, जो दमन हो रहा था ब्रिटिश सरकार का, वो असंतुलित हो गया था, उसके नियमन के लिए क्रांतिकारी की भूमिका में चंद्रशेखर आज़ाद को अवतरित किया।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। जी।
और वो एक सीमा पार कर गया था दमन, उस दमन को रोकने के लिए महाकाली ने चंद्रशेखर को उत्पन्न किया।
हम्म हम्म।
तो ये नियमन है और इस नियमन में सृष्टि का जो रहस्य है वो समाहित है कि उद्भव, स्थिति और संहार।
हम्म हम्म हम्म।
तो संहार रूप में जैसे भगवान शिव आए, वैसे ही चंद्रशेखर इस देश में दमन के नियमन के लिए आए और जब वो दमन नियंत्रित हो गया तब उनका पलायन हो गया।
हम्म हम्म। जी जी, यानी जन सामान्य को प्रताड़ित करने वाली वो सत्ता जो उस समय सर्वोपरि थी, जिसके खिलाफ बोलना, उसके खिलाफ करना सोच भी नहीं सकते थे, वहाँ वो एक में जो है खड़े हो गए और एक विचारधारा दी, एक संगठन खड़ा किया। और इसमें ही क्या इस बात को कहीं आप उल्लेख मिलता हो कि जो चंद्रशेखर हैं उनका निशाना अचूक होता है।
तेईस जुलाई 1906 को मध्य प्रदेश के बस्तर ज़िले में अलीराजपुर रियासत है, उसी में एक भावरा गांव है जहां उनके पिताजी सीताराम तिवारी जी एक उद्यान के सुपरिटेंडेंट हुआ करते थे और माता जगरानी जी वो भी वहीं रहा करती थी।
हम्म हम्म। जी।
हालांकि इनका जो पैतृक निवास है वो तो उन्नाव ज़िले के बदरिका गांव में था, लेकिन पिताजी वहाँ नौकरी करते थे।
हम्म।
वहीं तेईस जुलाई 1906 को इनका जन्म हुआ और उस भावरा में, भावरा गांव में जो प्राथमिक विद्यालय था वहीं इनकी पढ़ाई हुई।
जी।
क्योंकि वो आदिवासियों का इलाका था, भील आदिवासी थे और भीलों में ये निशानेबाजी का जो है वो एक गुण होता है।
हम्म हम्म। हम्म। गुण होता है, नैसर्गिक गुण होता है।
तो वहाँ के जितने एकलव्य थे उस भावरा जो है गांव के, उनमें एक अर्जुन भी पहुँच गए।
हम्म।
तो ये जो निशानेबाजी की प्रैक्टिस है वो वहाँ से शुरू होती है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
और फिर ये करते करते तेरह वर्ष की उम्र में एक परिवर्तन उनके जीवन में आता है। वो एक परिवर्तन ऐसा है जिसने उनकी पूरी ज़िंदगी की दिशा को मोड़ दिया।
हम्म हम्म।
और वो है कि वो एक बार गर्मी के सीज़न में जब आम आए हुए थे फलों वृक्षों पर, तब वो चार आम तोड़ करके ले आए।
हम्म हम्म।
पिता ने जब देखा कि घर में आम है तो उन्होंने पूछा ये आम कहाँ से आए, तो माता ने बता दिया कि भाई चंद्रशेखर लेकर के आए।
हम्म। लेके आए जी।
तो बड़े क्रोधित हुए क्योंकि वो आठ रुपये महीने की नौकरी थी और वो साहब खो सकती थी उस उसकी वजह से अगर शिकायत हो जाती है
हम्म। हम्म हम्म। क्योंकि उनका काम ही फलों की सुरक्षा रक्षा था जी।
तो उनका भाई ये तुम फल जो वापस करो और माली से जो माफ़ी मांगो।
हम्म।
तो एक सवाल चंद्रशेखर आज़ाद के दिमाग में खड़ा हुआ, अभी आज़ाद नहीं है वो, चंद्रशेखर के दिमाग में खड़ा हुआ कि हम ये सब कुछ हमारा है, हम सेवा करते हैं, मेहनत करते हैं, सब कुछ है, लेकिन मौन सवाल है जो उन्होंने कहा नहीं, लेकिन एक सवाल आया कि हम क्यों माफ़ी मांगे, हम चार आम भी नहीं खा सकते हैं, तो किस तरीके की ज़िंदगी है।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो उन्होंने पिता से हट किया कि हम माफ़ी नहीं मांगेंगे, और जब हट किया तो पिता ने कहा कि तुम घर से बाहर निकल जाओ, और उनको घर से निकाल दिया और अंदर से सांकल लगा ली गई कि तुम अगर माफ़ी नहीं मांगो तो हम घर के अंदर नहीं आने देंगे।
हम्म। हम्म हम्म। इस तरह से जी। हम्म।
रात नौ बजे की ये घटना है और आज़ाद बाहर घर से खड़े रहे।
हम्म
बारह बजे रात तक उन्होंने इंतज़ार किया। जब देखा कि दरवाज़ा नहीं खुला तो वो फिर अपने एक बगल में अपने जो चचेरे जो भाई थे मनोहर लाल तिवारी, उनके यहाँ चले गए और वो रात वहाँ उन्होंने गुजारी। तो वहाँ भी भाई और भौजाई में झगड़े हो गए कि भाई इनको जो है उनके अपने गांव में घर में ही छोड़ दिया जाए तो अच्छा है। तो वहाँ भी जब उन्होंने सोचा कि भाई हमको पिताजी के पास जाना ही पड़ेगा, माफ़ी मांगनी ही पड़ेगी, तो वो गांव भी उन्होंने छोड़ दिया।
हम्म हम्म। जी जी।
और वहाँ से बिना बताए हुए जब वो निकले हैं तो दोहद स्टेशन वहाँ से चालीस मील दूर था।
हम्म।
चालीस मील तक आज़ाद बिना कुछ खाए पिए पैदल चलते रहे।
हम्म।
सिर्फ तेरह वर्ष की उम्र है उनकी।
हम्म।
और जब वो थक जाते कहीं आराम कर लेते, चलते रहते। दोहद स्टेशन पहुंचकर उनको एक गाड़ी मिली, उसी गाड़ी में वो लेटे और सीधे सो गए।
हम्म।
फिर उनकी आंख तब खुली जब गाड़ी बम्बई पहुंच गई।
हम्म हम्म।
और बम्बई में जब आंख खुली तो पेट की भूख ने, माँ काली ने क्षुधा रूप में उनको परेशान किया।
जी।
तो वहाँ माल गोदाम में एक छोटी सी कैंटीन थी, उसके मालिक से कहा कि हमें भूख लगी है, हमें कुछ भोजन चाहिए। तो पहले तो उसने इनकार किया, फिर जब इन्होंने आग्रह किया तो वो तैयार हो गया कि ठीक है तुम कुछ कार्य करो और मिल जाएगा।
जी।
तो वो दाल और चावल की जो प्लेट है वो मिल गई उनको। फिर वो उसी होटल में वो प्लेट धोने का काम करने लगे।
हम्म जी।
ये आज़ाद। अभी अल्लामा कलाम की जो कलम नहीं चली है सोशलिज्म पे देख लीजिए, उन्नीस सौ उन्नीस की बात है, महात्मा गांधी का रोलट कानून हो चुका है और उनको नज़रबंद किया जा चुका है और बम्बई में मौजूद हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उस समय Chandra Shekhar Azad प्लेट धो रहे हैं एक माल गोदाम में।
हम्म। जी।
अल्लामा इकबाल अभी जो कि ये जो नज़म उन्होंने लिखी समाजवाद पे, वो आज़ाद के जीवन में खरी उतर रही है कि सिर्फ इस सवाल पे कि चार आम हम नहीं खा सकते हैं, और वो सोशलिज्म जो उनके जहन में कौंधा, उसने उनकी ज़िंदगी के रास्ते को बदल दिया।
हम्म
फिर बनारस वो आते हैं, इसके बारे में अज्ञात है इतिहास, कैसे आते हैं, और एक हिंदी स्कूल में वो पढ़ाई शुरू करते हैं। उस दौरान एक घटना घटती कि एक बहुत बड़ा खूंखार गुंडा जिसका पूरे इलाके में दहशत थी, उसने किसी युवती का हाथ पकड़ लिया और उसके साथ में वो गंदा व्यवहार उसने किया।
हम्म।
आज़ाद वहीं कहीं खड़े हुए थे या जा रहे थे, उन्होंने देखा, उनको सहन नहीं हुआ, उन्होंने कहा कि भाई ये गलत बात है, इसको छोड़ दो।
हम्म।
तो उसने परिहास किया, आज़ाद का उपहास किया, आज़ाद ने उसको धर पटका और उसके बाद में उस गुंडे का जहाँ सम्मान था पूरे इलाके में, आज़ाद का सम्मान होने लगा कि साहब इन्होंने उसको धुन दिया है।
हम्म। जी। अब जो क्रांतिकारी संगठन खड़ा करना, क्रांतिकारी विचार को आगे रखना, उसमें लोगों को जोड़ना, संसाधन जुटाना और उसके माध्यम से देश की आज़ादी के उस संकल्प को और उस स्वप्न को प्राप्त करना, ये जो एक आगे की जो श्रृंखला है वो किस तरह चलती है इसमें?
हाँ, तो अब जब वो खारे घाट की अदालत का एक तो एक तो गुंडे की पिटाई, फिर असहयोग आंदोलन में खारे घाट के साथ में जो है जद्दोजहद, उसके बाद में संपूर्णानंद के द्वारा ये जो टाइटल दिया गया, आचार्य नरेंद्र उनको लेकर पूरे बनारस के वो हीरो हो गए।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
ये भी कहें हीरो ऑफ बनारस।
जी।
तो क्रांतिकारी कैसे चुप रह सकते? उनका भाई ये तो एक हीरा है और इसको खींच के लाना है।
जी।
तो उस समय काशी विद्यापीठ में मन्मथ नाथ गुप्त वो उनके सहपाठी हुआ करते थे।
हम्म हम्म। जी।
तो उन्होंने आज़ाद के सामने प्रस्ताव रखा, अपने भेद को वो खोला नहीं उन्होंने, बाद में खोला कि भाई ये ऐसी सी बात है, हम क्रांतिकारी दल से जो जुड़े हुए हैं, तुम भी इसमें शामिल हो जाओ।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
और वो दल जो है वो प्रणवेश चटर्जी, वो एक कक्षा में क्लास उनसे आगे थे और ये बंगाल का ग्रुप था जो बनारस में काम कर रहा था।
हम्म। हम्म।
और राम प्रसाद बिस्मिल के नेतृत्व में भी जो है काम चल रहा था वहाँ काशी विद्यापीठ में।
हम्म हम्म।
तो सचिन नाथ बख्शी, राजेंद्र लाहिड़ी, गोविंद चरणकर, इनसे संपर्क हो गया आज़ाद का।
हम्म
इस तरीके से क्रांतिकारी धारा से ये जुड़े थे आज़ाद।
हम्म
तो बिस्मिल ने इनको, चूँकि सबसे छोटे थे और बड़े फुर्तीले थे तो इनको क्विक सिल्वर की उपाधि दी गई।
हम्म हम्म। जी जी।
कि बहुत जल्दी काम करने वाले हैं, चूकते नहीं हैं।
हाँ।
तो संगठन में, दल में, राजनीतिक दल में, क्रांतिकारी दल में इनको क्विक सिल्वर के नाम से जाना जाने लगा।
हम्म।
तब उस समय जब ये संगठन पूरा इकट्ठा हो गया, बड़ी बड़ी हस्तियाँ उसमें होंगे, रोशन सिंह थे, ये सब लोग थे। रोशन सिंह का बेटा तो यहाँ जो स्कूल है, ये गुरुकुल है, उसमें पढ़ता भी था, वृंदावन वृंदावन में।
जी, वृंदावन, जी। हम्म।
तो धन उपार्जन की बहुत बड़ी समस्या थी कि इतने हथियार, इतने वेपन्स कैसे लाएँगे, क्या लाएँगे। तो उस समय उनका कि भाई जनता को लूटोगे तो भी अपने को दुख होगा, तो क्यों ना सरकारी खजाना लूटा जाए।
हम्म हम्म।
तो बिस्मिल इस मामले में बहुत तेज़ थे, तो उनके दिमाग में था कि भाई ये लखनऊ से ट्रेन चलती है और वो अलग अलग स्टेशन में धन बांटती है, तो क्यों ना इस खजाने को लूटा जाए।
हम्म।
तो वो काकोरी कांड ने इस तरीके से जन्म लिया और वो तारीख 9 अगस्त थी।
थोड़ा सा अगर हम यहाँ अपने स्थानीय उसको जानना चाहें कि चंद्रशेखर आज़ाद की ननिहाल भी मथुरा है, ऐसा उल्लेख आता है, तो इस संदर्भ में कुछ ऐतिहासिक तथ्य जानकारी, कुछ ऐसे व्यक्तियों के नाम जो आपके संज्ञान में हो और हमारे श्रोताओं को साझा करना चाहें।
हाँ, जो ऐसे जनश्रुतियाँ हैं ब्रज में कि उनकी जो ननिहाल है, ननसार है, वो तिवारी गली यहाँ पर है, क्योंकि वो खुद भी तिवारी थे, तो वो तिवारी वहाँ इसमें रहते होंगे।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
मथुरा में एक बड़ा ट्रेंड है कि जिस गली में जिस लोग, वो गली उनके नाम से, जैसे कश्मीरी जहाँ रहते हैं कश्मीरी गली आज भी है गऊघाट में, तो इस तरीके से तिवारी जहाँ रहते होंगे उनको तिवारी, तो वो इस तरीके से उनकी इसमें बताई जाती है।
जी। वो उनके नाम से। हम्म। जी।
और वो यहाँ पर जो जब वो गायब हो गए, वहाँ से फ़रार हो गए, तो वो झांसी गए।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ सचिन नाथ बख्शी ने उनका परिचय मास्टर रुद्र नारायण से करा दिया था और वहाँ जा कर के वो उनके पास रहने लगे और उनकी जो धर्मपत्नी थी उनको उन्होंने भाभी माना और इस तरीके से देवर भाभी वो काफ़ी समय तक रहते रहे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
फिर आज बाद में उन देवर भाभी के झगड़े भी हुए, तो रुद्र नारायण ने उनको मोटर ड्राइविंग सिखा दी रामानंद के ज़रिए कि, और उनसे उनका नाम जो हरिशंकर रख दिया गया कि तुम मोटर ड्राइविंग करके अपना जीविकोपार्जन करो।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
झांसी में रुद्रनारायण के साथ में वो कुछ महीने, तीन महीने तक रहे थे।
हम्म।
उसके बाद में जब भाभी भाभी और देवर के झगड़े ज़्यादा हो गए तो ये फिर एक बार एक रात बिना बताए हुए जंगल चले गए, झांसी के जंगलों में, वहाँ भीलों के साथ में हो गए।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो भीलों के साथ में वो अपना उनको पिस्तौल और निशानेबाजी ये सब चीज़ें प्रशिक्षित करते रहे उनको और देशभक्ति के बारे में भी बताते रहे।
हम्म।
फिर वहाँ से वो ओरछा के जंगलों में भी आए और वहाँ वो अपना नाम रखा हरिशंकर ब्रह्मचारी।
हम्म हम्म।
श्री रामचरितमानस का पाठ जोर जोर से, एक मंदिर भी था, सातार नदी बहती थी, उस मंदिर में वो रहने लगे साधु के भेष में।
हम्म हम्म।
और सातार नदी में एक बार वो पैर लटका कर बैठे हुए थे, तो एक बहुत बड़ा सर्प उस नदी में तैरता हुआ आया और इनके पैर पर चढ़ा।
हम्म। हम्म।
और पैर पर चढ़ के फिर वो वापस नदी में चला गया।
हम्म।
तो जो लोग देख रहे थे उनको बड़ा आश्चर्य हुआ कि ऐसा कैसे इतना बड़ा सर्प वो डस सकता था, कुछ भी हो सकता। तो लोगों ने माना कोई दैवी, वाकई में दिव्य हैं ये।
हम्म। दैवीय दिव्य है।
तब से इनके प्रति ज़्यादा आदर बढ़ गया। और उस दिव्यत्व को देखने में तीन स्त्रियां भी थीं, जिसमें एक बहुत नवयुवती थी, तो उनको आग्रह किया कि आप हमारे घर पे जो निवास करें।
हम्म।
तो इस तरीके से ढीमर गांव में आ गए वो झांसी के पास में, और उन स्त्रियों के साथ में रहने लगे।
हम्म। हम्म। जी। अ, अब चूंकि बाद में चल कर के कानपुर और इलाहाबाद इनके कर्मभूमि और कार्यक्षेत्र बने, तो कानपुर जब ये आ रहे हैं तो उस समय की क्या अवस्था है और वो क्या परिस्थितियाँ क्या हैं जब कानपुर ये फिर से झांसी से कानपुर चले आते हैं इसमें?
अब झांसी में जब इनका संपर्क भगवान दास माहौर, सदाशिव राव, मलकापुरकर, वैशंपायन, कुंदन लाल से हो गया, तो और साथी जो लोगों ने जोड़े थे वो कान कानपुर आने पर उनसे मिल गए, जिसमें कि विजय कुमार सिन्हा थे, बटुकेश्वर दत्त, अजय घोष, राम दुलारे त्रिवेदी, सुरेंद्र पांडे, ब्रह्मदत्त, शिव वर्मा, जयदेव कपूर, डॉक्टर गया प्रसाद, सदगुरु दयाल अवस्थी, वीरभद्र तिवारी, गणेश शंकर विद्यार्थी, भगत सिंह, सुखदेव, ये सारे लोग तब जुड़े।
हम्म। हम्म। यहाँ आकर के वो जो क्रांतिकारी दल के जो लोग हैं, जो जिसको आज ऐतिहासिक रूप से हम लोग सब जानते हैं।
हाँ। का, काकोरी से प्रसिद्धि हुई ना कि यूपी में एक ऐसा संगठन काम कर रहा है जो राष्ट्रीय आज़ादी के लड़ रहा है, तो और, और नौजवानों में तो भारत नौजवान भारत सभा काम कर रही थी पंजाब में, और ये भगत सिंह और सुखदेव ये सब उस सभा के जो सदस्य थे, और ये लोग जो है आकर्षित हुए।
जी, जी, जी। हम्म। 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 सदस्य थे, जी। हम्म।
तब पता चला कि भाई यूपी में ऐसा संगठन है, और तो ये लोग भी आके जुड़े। पूना से राजगुरु भी आ गए, उन्होंने भी संपर्क किया।
हम्म।
उसके बाद में गणेश, कानपुर से गणेश विद्यार्थी का नाम है, तो कुछ सेठ साहूकार भी आए, तो एक सेठ दामोदर स्वरूप थे बरेली के, वैद्य शक्ति नारायणपुर ये जयपुर के थे, अर्जुन लाल सेठी अजमेर के थे, राम खिलावन सहगल इलाहाबाद के थे, रामचंद्र मुसद्दी ये भी कानपुर के सेठ थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कैलाश बाबू, ये सब लोग जो है इन्होंने सहयोग किया आज़ाद को, और इस तरीके से वो जो दल बिखर गया था उस फांसी से, बिस्मिल की फांसी से, वापस आज़ाद के नेतृत्व में फिर खड़ा।
जी, जी। फिर खड़ा हो गया उसमें। तो यहाँ एक तरह से कहें कि वो जो एक शैशव अवस्था में, बाल्यावस्था में एक जो संगठन था, यहाँ आकर वो एक जवानी प्राप्त कर रहा है, एक पहचान प्राप्त कर रहा है और एक जोश प्राप्त कर रहा है, जो आगे चल कर के और निखरेगा और घटनाएं उसमें जुड़ेंगी उसमें।
और हाँ, और उसी उसी सभा में भगवती चरण वोहरा भी हैं, पंजाब से धनवंतरी भी हैं, भगत सिंह तो थे, यशपाल भी जुड़े, दुर्गादास खन्ना, रणबीर, ये सब लोग इकट्ठे हो गए और वो दल ने सक्रिय होकर।
हम्म। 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 तो यहाँ मतलब संघर्ष भी अब थोड़ा सा एक विचारधारा के साथ साथ संघर्ष भी एक रूप ले रहा है उसमें, चूँकि उसमें संघर्ष के लिए जो हथियार हैं वो भी आ रहे हैं इसमें। तो अब जब ये दोबारा से जब इकट्ठे हो रहे हैं तो कुछ उसके नए दिशा निर्देश तैयार किए जा रहे हैं, संगठन को नया रूप स्वरूप दिया जा रहा है विचारधारा के साथ साथ, क्योंकि संगठन चलाने के लिए एक कुछ नियम कायदे कानून भी बनाए गए होंगे तो उनके बारे में जी।
हाँ। उसका हाँ, उसका पूरा संविधान था और दिल्ली में कुदेशिया घाट जो है जमुना जी के किनारे तो उस कुदेशिया घाट पे इनकी बैठक हुई और उसमें जो है भगत सिंह की सलाह पर इसके इसमें जो है सोशलिस्ट शब्द और जोड़ा गया।
हम्म। हम्म।
तब से ये जो है हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के नाम से ये जाना जाने लगा।
हम्म।
अब ये हुआ कि वे एक्शन करने के लिए फाइनेंस कहाँ से आएगा?
हम्म, हम्म।
तो कैलाशपति जो उस समय आजमगढ़ के पोस्ट ऑफिस में काम करता था, मनी ऑर्डर वगैरह देखता था, उससे कहा कि भाई तुम मनी ऑर्डर के पैसे उड़ा दो वहाँ से।
हम्म। हम्म।
तो उसने बत्तीस रुपये इकट्ठे हुए तो उड़ा दिए वहाँ से।
हम्म।
पाँच सौ रुपये अपने घर भेज दिए, सत्ताईस सौ रुपये अपने संगठन को दे दिए।
हम्म।
इस तरीके से फाइनेंसिंग संगठन की शुरू हुई, क्योंकि साइमन कमीशन उसी समय भारत आया हुआ है और उसका विरोध हो रहा है पूरे देश में।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो इस एच जो Hindustan socialist republican association and army है, इस संगठन ने सोचा कि ऐसे मौके में अगर हम साइमन कमीशन की ट्रेन को उड़ा दें तो पूरे देश में हमको सहानुभूति मिल जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो उसके लिए प्लान रचा गया और उस प्लान के तहत जो है बम बनाए गए और उन बम को दक्षिण में जो है एक पुल को निशाना बनाया गया कि यहाँ पर जब ट्रेन गुजरेगी तो उसको मुड़ा देंगे।
हम्म।
लेकिन वो बम जब ले जाए जा रहे थे तो होशंगाबाद में उनका अपने आप विस्फोट हो गया।
हम्म।
उसमें मार्कंडे और एक और क्रांतिकारी था, वो उसमें बहुत बुरी तरह घायल हो गए और मन्मथ नाथ गुप्त को लौटना पड़ा वापस बनारस।
हम्म।
तो इस तरीके से साइमन की जो ट्रेन है वो सुरक्षित रह गई और वो नहीं हुआ। उसके बाद में फिर लाला लाजपत राय की दुर्घटना हो जाती है और 17 नवंबर 1928 को साइमन कमीशन के विरोध में उनकी लाठीचार्ज होता है।
हम्म, हम्म।
उस उसी सिलसिले में उनको 17 नवंबर को उनकी मौत हो जाती है। तो जब उनकी चिता जली तो सी आर दास की पत्नी ने लाहौर की शोक सभा में कहा कि उन लाला जी की चिता ठंडी होने से पहले इस देश का कोई नव नवयुवक इस हत्या का बदला जरूर लेगा।
हम्म।
ये उनके शब्द हैं और ये बात चंद्रशेखर आज़ाद को बुरी लगी।
हम्म।
चंद्रशेखर आज़ाद आनंद फानन कानपुर से लाहौर पहुँचे और उन्होंने सारा प्लान जो है वो अपने साथियों को समझाया किस तरीके से स्कॉट की मौत करनी मौत होगी, वो सारा प्लान उन्होंने समझाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वही सुपरिंटेंडेंट था जिसने लाठीचार्ज किया था और लोग भी उसके साथ में रहे होंगे, लेकिन स्कॉट को टारगेट बनाया गया और उसमें जय गोपाल को जिम्मेदारी दी गई कि तुम रेडिंग करो कब स्कॉट आता है और जाता है।
हम्म। हम्म।
तो और जय जय गोपाल को पहचानने की भी जिम्मेदारी दी गई। इस तरीके से जयपाल, राजगुरु, भगत सिंह और आज़ाद इन लोगों ने डीवी कॉलेज में, तो बहावलपुर रोड जहाँ पर ही उनका ऑफिस था, तो जब वो निकला <clears throat> तो जयगोपाल को स्कॉट को पहचानने में दिक्कत हो गई, नहीं पहचान पाया और वो सॉन्डर्स निकला था और उन्होंने हाथ उठा दिया कि यही है और डर के मारे इतनी ज़ोर से भागा, वहीं से सीधे वो भाग भी गया।
हम्म।
उसी दरमियान जो फर्न इंस्पेक्टर है वो पिस्टल लेकर आगे बढ़ा और उसको आज़ाद ने रोका।
हम्म।
तो वो आज़ाद के फायर से नाली में छिप गया। फिर चानन सिंह सूबेदार ने पीछा किया। आज़ाद उसकी बहादुरी से बहुत प्रभावित थे और उसने दौड़ में जो है डीएवी ग्राउंड में दौड़ में राजगुरु को पीछे छोड़ दिया, क्योंकि भगत सिंह को उसने गोली चलाते देखा था।
जी जी।
अब भगत सिंह को पकड़ने जा रहा है, तब तक आज़ाद ने आवाज़ दी, पीछे हट जाओ, खबरदार। नहीं हटा तो उसकी जांघ पे फायर दिया, उसको मारा नहीं।
हम्म।
फिर भी उसकी वही स्पीड रही तो मजबूरी में उसके पेट पे फायर किया और इस तरीके से भगत सिंह की जान बची।
हम्म।
तब ये तीनों लोग वहाँ से बच के निकले साइकिलों से।
जी जी।
कोई मोटरसाइकिल भी संगठन के पास नहीं है और इतना बड़ा कांड करके साइकिल से बच के मोजंग पहुँच गए।
जी जी। हम्म।
तो ये सारी बातें जो है सॉन्डर्स मर्डर की हैं 1919 में कि the British are the English are a great nation.
हम्म।
लेकिन वो क्यों ग्रेट हैं? क्योंकि उनकी एक जो सभ्यता है वो एक बड़े दमन और उसके आक्रोश में पहले जल चुकी है और उसने अपने आप को खपाया है। और there is a fundamental difference between their civilization and ours.
Hmm.
They believe they believe in the doctrine of violence और brute force as final arbiter.
Hmm hmm.
While my reading of our civilization is that we are expected to believe in soul force or moral force, and this is satyagraha.
hmm hmm. Hmm hmm hmm. तो वहाँ से गांधी जी जी।
भारत भारत की जो संस्कृति है वो आत्मिक बल पर विश्वास करती है और पूरा गीता का दर्शन जो है वो आत्मिक चेतना के ऊपर है।
हम्म हम्म हम्म।
तभी भगवान समाज अर्जुन को समझाते हैं कि ये जो तुम्हारे अंदर अब मोह पैदा हो रहा है, ये अनार्य जुष्टम अस्वर्गम अकीर्तिम कर्म अर्जुना, ये अनार्यों का काम है और ये पतन की ओर ले जाने वाला, इससे स्वर्ग की प्राप्ति नहीं होगी।
हम्म। हम्म।
तो ये जो उच्च चेतना की जो बात है हमारी मनीषा की देन है, इसलिए गांधी ने सत्याग्रह का रास्ता अपनाया।
हम्म हम्म। जी जी।
उसमें जो ब्रिटिश हुकूमत, जो उनका एक सिद्धांत है कि फंडामेंटल उनका एक सिद्धांत है कि भाई हम ब्रूट फोर्स और वायलेंस के बल पे सारी दुनिया पे, उसको हिला दिया उन्होंने।
हम्म। हम्म। जी जी जी। उसकी जड़ें हिला दी उसमें।
वो उनको बता दिया कि नहीं, भारत में ये इस सीमा से बाहर नहीं जाएगा।
जी। अब यहाँ थोड़ा सा मैं जानना चाहूँगा इसमें जो हमारी शुरुआत की बात थी कि सैंतालीस में आज़ादी मिली तो उस समय का जो युवा जिसका प्रतिनिधित्व तो अपने आज़ाद कर रहे हैं, जो क्रांतिकारी है, जो देशभक्त है, जो सबके कल्याण की सोच रहा है, जो सब कुछ खोना चाहता है, उसके लिए सर्वसामान्य के लिए देश की उस अखंडता और उसके लिए उसकी जो देशभक्ति कह रही है उसमें कि नहीं हमको पाना नहीं खोना है। तो आज इतने कम समय में हम इतने स्वार्थी कैसे हो सकते हैं?
ये पथ प्रदर्शकों का काम था। उस समय एक बहुत बड़ी सत्ता हमारे ऊपर शासन कर रही थी, उसको हटाने के लिए इन पथ प्रदर्शकों की बहुत ज़रूरत थी, इसलिए लोग उनके पीछे चले।
हम्म।
आज वे पथ प्रदर्शक हैं, लेकिन वो जो गुमनामी में चले गए क्योंकि उस पर जो मायावादी लोग हावी हो गए, इसलिए वो रूप, उसका जो मूल रूप है वो गायब होता जा रहा है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमें उस रूप में जो सारे लोगों को दौड़ा देना चाहिए।
हम्म।
अब आप देखिए ना कि जिस समय बम असेंबली की बात उठ रही है, उस समय दो बिल हैं वहाँ पे, आज भी बड़े बिल पास होते हैं, लेकिन जैसा बिल ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट और पब्लिक सेफ्टी बिल का हुआ आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को कि पार्लियामेंट में बम फेंक दिया गया, और वो कोई वायलेंट बम बॉम्बिंग नहीं थी, हालांकि बम का निर्णय था आज़ाद का वो वायलेंट था।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा था कि किरार को गोली मारना है, हम सब गाड़ी स्टार्ट करके बाहर खड़े रहेंगे।
हम्म। हम्म।
और वो सब पब्लिक गैलरी में बैठे थे, आज़ाद थे और उसमें उनके साथ में और दूसरे लोग भी थे, चार लोग थे और उनके साथ में आ, वो बैठे रहे और भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त को किनारे बिठाए गए ताकि ऊपर जाकर के बम डालें। पाँच मिनट के बाद में ये लोग निकल करके आए। केसी राय जो एसोसिएटेड प्रेस के जो चीफ थे उनसे पास हासिल किए गए थे और जब पाँच मिनट बाद वो कार लेकर के इंतजार करते रहे, लेकिन भगत सिंह वहाँ पर बम डालने के बाद गोली नहीं चलाई और बी के दत्त ने पर्चे डाले सिर्फ।
हम्म। हम्म।
और वहाँ पे इनकलाब जिंदाबाद, एच एस आर ए और ये सब नेतागिरी सब कुछ हुई, लेकिन जो काम आज़ाद ने साइन किया वो नहीं हुआ। लास्ट में जो ये चार लोगों का ग्रुप था इसको वापस आना पड़ा, ये ऐसे खाली यहाँ चले आए। और किरार जो है वो छिप गया था, मोहम्मद अली जिन्ना वहाँ मौजूद थे, मोतीलाल नेहरू मौजूद थे, वो लोग अपनी कुर्सी से नहीं हिले।
हम्म।
जिन्ना ने सिर्फ इतना कहा कि भाई ये सिस्टम जो है ठीक नहीं है ब्रिटिश हुकूमत का।
हम्म।
किरार जो है वो छिप गया था, उसको गोली, जब गोली नहीं चलाई तो फिर उसके छिपने कोई मतलब नहीं, लेकिन ये था कि भाई किरार को मारा जा सकता है क्योंकि होम मेंबर वही था उस समय।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो ये देखिए कि इस तरीके का विरोध कि हम तुम्हें ये बिल पास नहीं करने देंगे, और वहाँ तक ये आज़ाद का दिमाग था जिसने वो भी करके दिखाया।
करने देंगे जी। हम्म। हम्म।
जो ब्रिटिश हुकूमत उसका सारा सीआईडी तंत्र सब फेल हो गया।
हम्म हम्म।
तो ये उनकी इमेजिन और ये दैवीय उनकी चिंतन शक्ति थी, ये आज़ाद का रूप जो है हमारे सामने आता है।
हम्म। जी जी तो इस तरह से श्रोता बंधु आप थे Dr. Suresh Chandra Sharma साहब जो इतिहास को थोड़ा सा समझते हैं, देखते हैं और उनके जबान से हम जानना चाह रहे थे जो Chandra Shekhar Azad हुए, जिए और देश की खातिर जो बलिदान उन्होंने दिए। तो यूँ जैसा हम शुरू में कहते हैं कि उनके व्यक्तित्व के, उनके जीवन के आयाम तो कितने ही हो सकते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि आज़ादी का जो जज्बा, आज़ादी का जो संकल्प उन्होंने धारण किया था, उसको प्राप्त करने के प्रयास में अनवरत लगे रहे और उसी को जीते हुए वो चले गए।
हाँ
कुछ और कहना चाह रहे हैं? जी।
हाँ, उसमें थोड़ी सी अंत्येष्टि का जो चैप्टर है, अध्याय, वो बहुत कीमती है।
जी।
जब उनको एक लावारिस के तौर पे जलाया जाने लगा तो भारत रत्न मदन मोहन मालवीय ने इस पर बहुत चिंता व्यक्त की।
हम्म।
उन्होंने पद्मकांत मालवीय को डिप्यूट किया कि आज़ाद की अस्थि का जो उसकी अंत्येष्टि सही ढंग से होनी चाहिए।
हम्म।
तो वो कमला नेहरू को लेकर के वहाँ पहुँचे और जलती हुई चिता को उन्होंने बुझाया। उसके बाद फिर उसको जो है संत्येष्टि जैसी व्यवस्था होती है अंत्येष्टि की, उस विधि विधान के साथ में उसको प्रज्वलित किया और फिर वो अस्थि लेकर के उनका अस्थि कलश बनाया गया।
हम्म।
संध्या को जुलूस निकला और उस जुलूस में जो है सचिन सान्याल की पत्नी ने जो भाषण दिया उसमें उन्होंने कहा था कि खुदीराम बोस की भस्मी को लोगों ने ताबीज में रखकर अपने बच्चों को पहनाया था कि उनके बच्चे खुदीराम बोस की तरह बहादुर देशभक्त बनेंगे।
हम्म।
मैं उसी भाव से भाई आज़ाद की राख की एक चुटकी लेने आई हूँ।
हम्म।
ये शब्द थे। इन्हीं शब्दों के साथ में उस महान महान आत्मा को हम सब नमन करते हैं और प्रेरणा लेते हैं कि हमें भी प्रभु उस तरीके का मार्ग प्रदान करें जिससे हम इस देश के लिए, इस विश्व के लिए कुछ कर गुजरें।
जी जी तो आपका पुनः एक बार धन्यवाद। जो विचार और जो संस्मरण आपने आज़ाद के संबंध में हमारे श्रोताओं के साथ बांटे, एक बार पुनः आपका धन्यवाद।